अमरावती मदला एकुनस घटना करम हा अस्वस्त करना रहे। मी पहले अन्दातर सर्वान ना विननती करतो कि अमरावती मदे शांतता प्रस्तापीत करावी कोणी ही हिंसाचार करूने। मात्र जा प्रकार चे मुर्चे महाराष्ट्रा मदे निखाली हेक सु नियोजित शड़े अंत्र वाट्टै। त्रिपूरा मदे जी घटनास घटली नाई। त्या घटने वर अशा प्रकार चे मुर्चे काडना। ये अत्यंत चुकी चै त्रिपूरा सरकार नाणी त्रिपूरा पोलीशानी स्वताहा जी मशीद जाली मनोन फेसागे आंदोलोन होता है। त्या मशीदी चे फोटो है जारी केले है। अणि कशा प्रकारे सोशल मेडिया वर टकलेले फोटो खोटे है। ये देखिल जारी केलेला है, तेई प्रकाशित केलेला है, आणि ये सगल सोशल मीडिया वर पेट्रोनेचा प्रेत्न कशा प्रकारे करने अतला तेला कोनवर करवाई केली है, तमें कुटली ही मशीद ही त्रिपूरा मरे जान्यात जालेली नाही, अस अस्तान त्या संदरबात अफवान वर महाराष्ट्रा मदे मोर्चे काड़ाईची, आणि तेचा वर हिंदूनची दुकान जालाईची, हे देखिल योग्ये नाही है, सरकार नी यावर देखिल कड़क करवाई केली पाईजे, आणि सरकारी पक्षयात्चे नेते, ये स्टेज वर जाऊन, भड़को अची दुकान टार्गेट करन, हे रिखिल बंदा जाला पाईजे, आणि दोनी समाजाने, या धिकानी शान्त अता पाईजे, असामसस प्रस्टम हता है, त्रिपुरा में जो घटना घटी ही नहीं, उसके उपर जिस प्रकार से दंगे महाराष्ट्र में हो रहे है, ये बिल और सोशल मीडिया पर जाली फोटो जो दिये है, उसका भी परदाफाश किया है, बाउजूर उसके महाराष्ट्र में जिस प्रकार से मोर्चे निकाले गए, और विशेश रूप से उन मोर्चों में जो हिंसा की गई, और हिंदू समाज के दुकानों को जलाने का प्रयास कि किया गया, हम इसकी निंदा करते, साथी में, अमरावती में जो घटना हुई, जिस प्रकार का कल मोर्चा निकला, फिर आज उसके उपर रियाक्शन हुई, ये सारा अस्वस्त करने वाला माहौल है, मैं अमरावती के लोगों से निविदन करना चाहता हूँ, बिंती करना च भड़काना, ये भी गलत बात होगी, लेकिन इसके साथ साथ सरकारी पारिटी के लोग स्टेज पर जाकर, जिस प्रकार से भड़काने वाला भाशन देते हैं, और उसके बार मोर्चे निकलते हैं, इसका भी कही न कही इसकी सुद ली जानी चाहिए, उनके उपर भी कारवा करने चाहिए,